अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में capital smart city में जो मेन ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक है, जो capital smart city का सबसे पहले लॉन्च होने वाला ब्लॉक है, उसके एक्सेस पॉइंट्स के हवाले से बताऊंगा। अगर आप chakri road से कम्यूट करते हैं, जो Access Road 1 है उसके हवाले से, सेकंड is अगर आप 400ft road से कम्यूट करते हैं यानी कि मेन इंटरचेंज से कम्यूट करते हैं, उसके रास्ते के हवाले से बताऊँगा। और नंबर थ्री कि जिन मेंबर्स के plot overseas prime 1 sector H में है या सेक्टर जी में है, उनके हवाले से भी वीडियो अपडेटेड है कि इस वक्त साइट पर डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of third week of September 2023। इस वक्त हम स्क्रीन पर capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो ये overseas prime 1 एक्सेस 1 या गेट नंबर 1 से है। मैं मास्टर प्लान को थोड़ा सा लाइट कर देता हूँ ताकि मेंबर्स को ईजिली समझ आ सके। बेसिकली ये गेट है स्मार्ट सिटी का, जो प्रपोज गेट है chakri road पे। वैसे स्मार्ट सिटी के 3 गेट बनते हैं, लेकिन अभी एक्चुअली जो ऑन ग्राउंड आपको थोड़ी सी एक्टिविटी जिस गेट पे नज़र आती है वो ये वाला गेट बनता है आपका overseas prime 1 में। इसके अलावा इसी के साथ दूसरा गेट यहाँ पे बनता है, लेकिन इसकी यहाँ पे कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आती। यहाँ से एक्सेस ज़रूर है, लेकिन प्रॉपर जो गेट की कंस्ट्रक्शन होगी, जिस तरह chakri road पे कुछ और सोसाइटीज़ हैं उन्होंने गेट की कंस्ट्रक्शन कर रखी है बड़े आला तरीके की, इस तरह की कंस्ट्रक्शन आपको सिर्फ यहाँ नज़र आएगी। इसी एक्सेस 1 रोड से आप एक्सेस लेते हैं तो आपके लेफ्ट साइड पे जो है मरकज़ है, मरकज़ का नाम जो है वो एम है, और इसलिए शायद इसका एम से मरकज़ स्टार्ट होता है, एम से सेक्टर एम स्टार्ट रखा है, तो इसमें भी कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। राइट साइड पे सेक्टर जी है, जिसमें तमाम के तमाम प्लॉट डेवलप्ड हैं और पोजीशन हैं, जो आपको फिजिकली ग्राउंड पे सारे नज़र भी आते हैं, जो कि बड़ी शानदार पेस के साथ और बड़े शानदार टाइम में उनको डिलीवर किया गया था। Main Road के ऊपर जो आपको प्लॉट्स नज़र आ रहे हैं, ये वाले सारे प्लॉट्स, ये एक स्ट्रीट है जो सिर्फ 1 कनाल के विलास के लिए है, और इसकी बैक साइड पे एक हाफ स्ट्रीट है, हाफ यानी कि इसकी बैक साइड जो स्ट्रीट की है वहाँ पे आपको 10 मरला के प्लॉट्स नज़र आते हैं। अब ये जो प्लॉट्स हैं टोटल अगर नंबर काउंट किया जाए तो मेरा ख्याल है काफ़ी बड़ा नंबर बनता है यहाँ पे। आ, अगर हम प्लॉट नंबर 1 से स्टार्ट करें, 3 4 5 6 7 8 9 10 13 14 15 16 17 18 19 19 एंड 39 विलाज हैं जो इस जगह पे बन रहे हैं total in terms of number. ये जो आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन नज़र आ रही है। इससे आगे जाते हैं तो आपके राइट साइड पे सेक्टर एच स्टार्ट हो जाता है। याद रहे कि जो एच ब्लॉक का या overseas prime 1 का जो पुराना मैप था उसमें यहाँ पे अंदर से एक्सेस नहीं थी, लेकिन आज की डेट में प्रॉपरली ऑन ग्राउंड अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे प्रॉपर आपको 100 फीट का कारपेटेड रोड नज़र आता है, जो कि overseas prime 1 से यानी कि chakri road से एक्सेस मिलती है ओवरसीज़ ईस्ट को। यहाँ से आप इस रास्ते से आ सकते हैं। यहाँ पे एक जो है नया ब्रिज है जो capital smart city का ये सिल रिवर पर बनने वाला थर्ड ब्रिज है। पहला ब्रिज यहाँ पे बना था, सेकंड ब्रिज यहाँ पे बना है और थर्ड ब्रिज इसके साथ ही यहाँ पे बना हुआ है। ये थर्ड ब्रिज है जो मुकम्मल हुआ है। तो अभी यहाँ से एक्सेस लेके आप जा सकते हैं। तो अगर आप 400 chakri road से आते हैं तो आपको इसी रोड से एक्सेस मिलती है और इसी रोड पे 3 हेलीपैड्स भी बनाए गए हैं और अपना जाहिद साहब का ऑफिस भी साथ ही overseas prime 1 sector F में बन रहा है। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर आप दूसरी साइड से विजिट करते हैं, यानी अगर आप 400ft road से आते हैं या मेन इंटरचेंज से आते हैं, ये इंटरचेंज से उतरने का रास्ता है। यहाँ से उतर के आप डॉक्टर एनक्लेव, डॉक्टर एनक्लेव से आगे 400ft road और वहीं से आगे अब ये जो रोड है ये एक्सेस 1 रोड ही इसका नाम है। ये chakri road से ही जो रोड आती है उसी रोड ने आगे कंटिन्यू करना है। यानी कि इधर से अगर राइट मुड़ जाते हैं, आप chakri road से आ रहे हैं तो ओवरसीज़ ईस्ट जा सकते हैं, लेकिन अगर आप 400ft road से आ रहे हैं तो इसी रोड को यूज़ करते हुए पहले आप आके शुरू में जो गोल्फ कोर्स सॉरी जो 400ft road है, राइट साइड पे overseas central सेक्टर जी, फिर लेफ्ट साइड पे आपका गोल्फ कोर्स, राइट साइड पे overseas executive block 1 sector B, उससे पहले लेक व्यू कमर्शियल, फिर ब्रिज, ब्रिज को क्रॉस करके लेफ्ट साइड पे सेक्टर एच है। थर्ड इज सेक्टर एच की इंपॉर्टेंस के हवाले से सेक्टर एच जो है अगर टेक्निकली अभी देखा जाए तो कनाल के प्लॉट के लिहाज से सबसे जो फिजिबल लोकेशन है इन टर्म्स ऑफ एक्सेस तो सेक्टर एच ही बनता है। उसकी एग्जांपल ये है कि जिसने अभी आज के डेट में चूँकि ये वाला जो रोड है मास्टर प्लान पे जो capital smart city बनाया हुआ है, इस पर अभी तक ये रोड की विजिबिलिटी प्रॉपर नहीं बनी। यानी अगर आप इस रोड को यूज़ करते हुए आते हैं, आप यहाँ से लेफ़्ट होते हैं तो आपको ओवरसीज़ ईस्ट का जो रास्ता मिलता है यहाँ से, वो अभी तक नहीं बना। अगर आप एक्चुअली ऑन ग्राउंड देखते हैं तो अब ये लैंड जो है थोड़ी सी लिटिगेशन में है। अभी आज के टाइम में ये इधर से होते हुए आप सेक्टर एच को क्रॉस करते हैं तो आप ओवरसीज़ ईस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। यानी कि 12 सेक्टर्स को एक्सेस करना है तो सेक्टर एच के दरमियान से गुजरना पड़ता है। तो अगर आपके पास कनाल के फंड्स हैं और आप यहाँ आपका कनाल का प्लॉट लेने का, प्रोक्योरमेंट करने का इरादा है तो सेक्टर एफ जो एच जो है उस लिहाज से बड़ी प्रोमिनेंट लोकेशन बनती है। बड़ी अच्छी लोकेशन इसलिए बनती है कि वो दोनों जो एक्सेस गेट्स हैं उनके किसी भी रास्ते से आएँ, ओवरसीज़ ईस्ट को एक्सेस करने के लिए यही पॉइंट यूज़ करना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि जब इस पर विजिट ज़्यादा होंगे, फुटफॉल ज़्यादा होगा, तो उसकी डिमांड भी ज़्यादा होगी इन द लॉन्ग रन। अगर हम बात करें साइट की डेवलपमेंट के हवाले से, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मेन गेट से। Capital smart city का जो chakri road पे एक्सेस वन रोड पे गेट बनना है उसमें बेसिक जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो किया गया है, लेकिन अभी फॉर द टाइम बीइंग जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही थी साइट पे गेट पे कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी। इससे आगे जाते हैं तो लेफ्ट साइड पे आपके overseas prime 1 sector M है। सेक्टर एम में आपके 4 मरला और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और सेक्टर एम का पार्शल पार्ट अभी ब्राउन किया गया है और पार्शल पार्ट ऐसा है जिसकी अभी तक सोसाइटी की तरफ से बिल्कुल जो ब्राउनिंग का काम है वो भी नहीं किया गया। It means कि वहाँ पे अभी तक लैंड की लिटिगेशन जो है वो मौजूद है। अगर हम राइट साइड की बात करें तो राइट साइड पे जो पहला रोड आपको नज़र आ रहा है या पहली स्ट्रीट नज़र आ रही है, इस स्ट्रीट पे जितने प्लॉट्स हैं ये 1 कनाल के हैं। ये overseas prime 1 सेक्टर जी है। इन प्लॉट्स पे सोसाइटी की तरफ से विलास कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं और इसके पीछे जितने प्लॉट्स हैं वो सारे के सारे 10 मरला के प्लॉट्स हैं। प्राइम 1 में जो सबसे पहले सेक्टर डेवलप हुआ था या सबसे तेज़ी से डेवलप हुआ था उस सेक्टर का नाम था सेक्टर जी और सेक्टर जी के अंदर जितने भी प्लॉट हैं सारे प्लॉट मोस्टली 10 मरला के हैं, मासवाई कुछ प्लॉट्स के जो मेन बुलेवर्ड पे आते हैं। बाकी तमाम प्लॉट्स को सोसाइटी ने फर्स्ट प्रायोरिटी पे उनको डेवलप किया था, तो तमाम के तमाम प्लॉट डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। इनमें किसी किस्म के कोई इश्यूज़ नहीं है किसी प्लॉट के हवाले से। ये जो आपको रोड नज़र आ रहा है बेसिकली ये सेक्टर एच और सेक्टर जी को डिवाइड करता है और ये रोड आगे जाके एक्सेस 2 रोड जहाँ से आप ओवरसीज़ ईस्ट को एक्सेस लेते हैं chakri road के रास्ते ही उसको कनेक्ट करता है। मेन जो रोड है जो बेसिकली 400ft road से या इंटरचेंज से एक्सेस लें तो जिस पॉइंट पे आके आप ओवरसीज़ ईस्ट की तरफ जाते हैं एज ऑफ टुडे, या chakri road से आएँ तो अगर आप ओवरसीज़ ईस्ट की तरफ जाना चाहें एज ऑफ टुडे तो आपको ये वाला रास्ता इस्तेमाल करना पड़ता है। इस रोड की जो विड्थ है वो है 100 फीट और इस रोड को रिसेंटली कारपेट भी किया गया है और इस पर 3 हेलीपैड भी बनाए गए हैं।
अब रिसेंटली जो डी एच ए नाइन की जो एजेंट जनरल है उन्होंने साइट का विजिट करना था, तो सोसाइटी ने उनके प्रॉपरली यहाँ पे उनके हेलीपैड की हेलीकॉप्टर की लैंडिंग के लिए प्रॉपर हेलीपैड तैयार किए हैं ताकि यहीं से वो एरियल विजिट कर सकें डी एच ए नाइन की लैंड का, जो capital smart city की तरफ से डी एच ए नाइन को या D H A defence housing authority को ट्वेंटी थाउजेंड कनाल लैंड जो ट्रांसफ़र की गई है उस साइट के हवाले से, जिसको डिज़ाइन जो capital smart city के डिज़ाइनर हैं सुरबाना जरोंग वही कर रहे हैं, डेवलप capital smart city के डेवलपर एच आर एल वही डेवलप कर रहे हैं और डेफिनेटली उसकी सेल परचेज जो होगी वो डी एच ए नाइन के अपने पास होगी। लेकिन capital smart city और डी एच ए नाइन आमतौर पर जे वी के पहले बातें होती थी कि जॉइंट वेंचर करने जा रहे हैं, लेकिन नहीं, अब capital smart city D H A nine को अपने मोटरवे से एक्सेस देगा, डी एच ए नाइन जो है अपने वो साइट पर प्रॉपर डेवलपमेंट जो है वो एच आर एल से करवाएगा एंड बाकी जितने मामला होंगे वो सारे के सारे एच आर एल की तरफ से देखे जाएंगे। तो बेसिकली वो एच आर एल का ही सब प्रोजेक्ट बन जाता है, बस डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी का नाम है, क्योंकि डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी को पाकिस्तान में महारत हासिल है, किसी भी किस्म का एन ओ सी हो, किसी भी किस्म का कोई लीगल मसला हो तो डी एच ए के पास ये ख़ास पावर्स हैं कि वो तमाम मसले मसाइल हल करवा लेते हैं। तो महज़ बीस हज़ार कनाल ज़मीन दे के capital smart city ने मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ा एडवांटेज लिया है कि फ्यूचर में अगर यहाँ पे कोई भी किसी किस्म के मसले मसाइल जो लीगल होंगे उनके लिए डी एच ए नाइन को उन्होंने एक साथ एडजस्टेंट प्रोजेक्ट में बिल्कुल अकोमोडेट किया है ताकि फ्यूचर में किसी तरह के कोई मसले मसाइल देखने में ना आए। ओवरसीज़ ईस्ट की अगर बात करें तो ओवरसीज़ ईस्ट के तमाम ब्लॉक डेवलप्ड हैं, तमाम सेक्टर्स डेवलप्ड हैं, पोजेशनेबल हैं। इनमें सिर्फ सेक्टर जी का पार्शियल पार्ट है जो नॉन डेवलप्ड है, इसके साथ साथ कुछ पार्शियल पार्ट सेक्टर एच का है जो नॉन डेवलप्ड है, बाकी तमाम एरिया मुकम्मल है। इस वक्त स्क्रीन पे आप गोल्फ कोर्स देख रहे हैं, ये eighteen hole P G A standard golf course है डिजाइंड बाय पीटर हैराडाइन, और इस गोल्फ कोर्स में नाइन होल्स पे इस वक्त जो काम है वो मुकम्मल हो चुका है। उसमें बस अभी लास्ट काम जो रहता है वो है ग्रास की इंस्टॉलेशन, अभी तक उसका आगाज़ नहीं किया गया। उसके लिए कुछ सैम्पलिंग जो है वो की गई है गोल्फ कोर्स में, बिल्कुल जो गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर है उसके सामने, लेकिन उसके अलावा यहाँ पे कोई काम नहीं किया गया। ये रास्ते में आपको वाटर बॉडी नज़र आ रही है जो बेसिकली overseas prime और ये ओवरसीज़ ईस्ट वाली साइड को डिवाइड कर रही है। इस वाटर बॉडी का नाम है सिल रिवर, जो चहान डैम के आगे से जिसका फ्लो है, चहान डैम का जो फ्लो होता है वो यहाँ पर गिरता है। और इस सिल रिवर की खास बात यह है कि ये सोसाइटी के नहीं, इस सिल रिवर के ऊपर तीन ब्रिजेस कंस्ट्रक्ट किए हैं। अब तीन ब्रिजेस जो हैं उनमें मिनिमम जो आपकी लेंथ बनती है ब्रिज की वो साढ़े चार सौ फीट बनती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा ले सकते हैं कि capital smart city के डेवलपमेंट का स्टैंडर्ड क्या है। Capital smart city जो, जो कि अठारह दो हज़ार अठारह में प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था, आज दो हज़ार तेईस में अगर आप साइट विजिट करते हैं तो आपको एटलीस्ट कम से कम यहाँ पे पच्चीस से तीस हज़ार प्लॉट जो हैं वो डेवलप्ड और पोजेशनेबल मिलते हैं। This is capital smart city. So this was today. अगर आपको capital smart city Lahore smart city booking वाले कुछ मालूमात चाहिए हो देखिए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।